Sub four metre SUV segment पहले से ही बहुत बड़ा था और भीड़ भड़क्के वाला था, अब जो है और भी भीड़ बढ़ गई है क्योंकि अब KIA ने भी इस मार्केट में उतरने का फैसला कर लिया है। वैसे तो पता था कब तक कब आने वाली है, कब क्या था, लेकिन अब जो है वो पिक्चर थोड़ी क्लियर हो चुकी है कि क्या वो ऑफ़र करने वाले हैं इस सेगमेंट के अंदर। तो इसी वीडियो में हम बात करेंगे हम KIA Sonet के बारे में, क्योंकि उसका ही अब बोलबाला होने वाला है आगे मार्केट में, और सारी डिटेल इसी वीडियो में बात करेंगे कि क्या लुक है, क्या उसका पैकेज है, क्या इंजन स्पेसिफिकेशन है, और मेरी भी ओपिनियन मैं बताऊंगा कि इस पे वो क्या आगे फ्यूचर में होने वाला है इसके साथ। तो शुरुआत करता हूँ इसके डिज़ाइन से। ऐसा है कि KIA Sonet पहले से ही हमें दिखाई गई थी, मतलब यानी कि ऑटो एक्सपो में जो 2020 का ऑटो एक्सपो है इसी साल का, हमें दिखाया गया था एक कॉन्सेप्ट के तौर पे, बट एक्चुअली वो ऑलमोस्ट प्रोडक्शन रेडी मॉडल था। तो यहाँ पर जो प्रोडक्शन रेडी मॉडल आया है हमारे सामने, अगर आप इसे ध्यान से देखोगे तो फ्रंट में आपको कोई भी ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले। अगर आप ध्यान से देखोगे तो फ्रंट में जो टाइगर ग्रिल है वो काफ़ी आपको बोल्ड लगने वाली है। इवन सेल्टोस में थोड़ी सी आपको स्ट्रेट थी, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा आपको जिसे कहते हैं थ्री डी इफेक्ट और थोड़ा सा मस्कुलरनेस ज़्यादा मिलेगी। तो यहाँ पर और भी ऐसी चीज़ें हैं जैसे हुड के ऊपर लाइंस और नीचे का जो फॉग लैम्प पैनल है उसे भी काफ़ी वाइड किया हुआ है, और नीचे भी काफ़ी जो है कहते हैं ना स्पोर्टी करेक्टरनेस ऐड करी गई है। नीचे नीचे बम्पर में भी उसमें एलिमेंट दिया हुआ है वो क्रोम वाला, तो आपको ऐसा लगेगा कि हाँ इसका फेस जो है काफ़ी आपको एक एग्रेसिव गाड़ी का लगने वाला है। और KIA का तो वैसे कहना था जो डिज़ाइनिंग डिपार्टमेंट का था कि इसे एक एलिफेंट के बेबी यानी कि हाथी के बच्चे से इंस्पायर किया गया है, क्योंकि वो देखने में काफ़ी जो है हेल्दी होता है और पावरफुल होता है। यूजुअल है कि छोटी अगर कॉम्पैक्ट चीज़ अगर आपको पावरफुल बनानी है तो आपको किसी चीज़ से इंस्पायर करना पड़ेगा, तो यहाँ पे KIA ने उससे करा है। लेकिन यहाँ पर आपको जो एलईडी डीआरएल्स और हेडलैम्प है वो भी काफ़ी शार्प है, कनेक्टेड है वैसे उस ग्रिल के साथ ही जो टाइगर स्टाइल है। लेकिन यहाँ पर जो डीआरएल्स है वो यहाँ पर थोड़ी सी ऐसा काम करते हैं कि काफ़ी जैसे कह देते हैं ना कार्टूनिस्ट में जैसे आइज़ बना देते हैं हम एग्रेसिव दिखाने के लिए, एग्रेसिव स्टाइल का इसमें एलईडी डीआरएल पैटर्न है, एलईडी लाइट्स हैं इसमें। तो यहाँ पर जो पैकेज है सामने की तरफ वो काफ़ी ठीक लगने वाला है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो आपको सबसे पहले अगर मैं बात बताऊं तो इसका साइड प्रोफाइल ऑलमोस्ट आपको सिमिलर लगने वाला है आपकी वेन्यू से, लेकिन हाँ विंडो लाइन थोड़ी सी अलग है वेन्यू से। लेकिन ओवरऑल जो इसके व्हील आर्चीज़ हैं, आपको इसका जो साइड में शोल्डर लाइन है वो थोड़ी बहुत मेल खाते हुए ज़रूर दिख जाएगी, मगर इसके व्हील आर्चीज़ वगैरह थोड़े से बल्गीनेस उसी का ही झलक थोड़ी सी दिखाते हैं वेन्यू की। तो जो थोड़ा सा रियर पे आप आओगे तो एक ना इन्होंने बनाया हुआ है फ्लोटिंग ग्लास इफेक्ट, जैसे अगर आप रियर की तरफ देखोगे तो एक ना पैनल साइड में भी जा रहा है एक, उसमें तो वैसे तो वो ग्लोसी ब्लैक फिनिश है, तो उसको एक कनेक्टेड ग्लास का नाम दिया गया है। हालांकि अगर मैं इसमें गौर से देखूं तो ये मुझे इतना ज़्यादा जो है इम्प्रेसिव नहीं लग रहा, लेकिन हाँ अगर आपको लगता हो तो मैं कुछ कह नहीं सकता, क्योंकि हर किसी की अपनी ओपिनियन होती है। और यहाँ पर भी जो रूफ़ है उसी के साथ साथ उसी के ऊपर ही वहाँ पर भी डिफ्रेंशिएट किया हुआ है, आगे ए पिलर से लेकर आ, करीब विंडो लाइन जहाँ पे ख़त्म हो रही है आपकी वहाँ तक तो उसमें ब्लैक ग्लोसी फिनिश का इफेक्ट दिया गया है रूफ में, लेकिन पीछे की तरफ वहाँ पर जो है कलर आ जाता है, बॉडी कलर आ जाता है जहाँ पर वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। तो ये चीज़ सेपरेट कर रही है। तो यहाँ पे ये जो थोड़ा सा इफेक्ट है माइट भी किसी को पसंद आएगा किसी को नहीं आएगा, मुझे तो थोड़ा सा ठीक लगता है। लेकिन अब रियर की साइड आकर देखें तो स्ट्रेट आउट इसकी जो है आपको ग्लास लाइन दिखेगी और नीचे आपको भी थोड़ा सा स्ट्रेट आउट दिखेगा, नीचे की तरफ थोड़े से आपको एलिमेंट दिखेंगे हल्के से थ्री डी थ्री डी के, क्योंकि सब फोर मीटर सेगमेंट की गाड़ी है तो यहाँ पर थोड़ा सा डिज़ाइनर्स को इशू होता है कि इतना ज़्यादा वो अपना हाथ फैला नहीं सकते, तो इसीलिए यहाँ पे स्ट्रेट आउट किया गया है। और जो टेल है, टेल में भी आपको कुछ ज़्यादा इसे कह सके कि एक तरह से ड्रामा नहीं दिखेगा, लेकिन हाँ सिंपल दिखेंगी जो शेप है, लेकिन हाँ उसके अंदर भी इलस्ट्रेशन जो है आगे जैसे ही किया हुआ है, जैसे आगे के एलईडी डीआरएल्स है, यहाँ भी एलईडी स्ट्रिप जो है वैसे ही उसी शेप में आई है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इफेक्ट आगे जो जैसा जो है किया गया है। और यहाँ पर एक बीच में एक कनेक्टेड स्ट्रिप दी गई है रेड कलर की। हालांकि वो अगर मैंने ध्यान से देखा है यहाँ पर तो वो लाइट नहीं लग रही, लेकिन लाइट के साथ कनेक्टेड है और आपको ऐसा फील कराएगा कि एक तरीके की लाइट है, बट वो लाइट नहीं है ये। तो वो चीज़ मैंने यहाँ पर ऑब्ज़र्व करी है। अगर मैं इसे ध्यान से कभी रियल वर्ल्ड में जब चला के देखेंगे या कभी एक्सपीरियंस करेंगे तो मैं उसके बारे में ज़्यादा एलेबरेट करके बता सकता हूँ। नीचे के साइड आपको बम्पर में अच्छे खासा तरीके का डिफ्यूज़र मिलता है जो कि दिखाने के लिए स्पोर्टीनेस करेक्टर दिया जाता है। तो यहाँ पर ओवरऑल जो पैकेज है लुक का विद रूफ रेल्स वगैरह, तो ये जो एसयूवी स्टैंड है इसका वो थोड़ा सा ठीक लगता है। तो मुझे एक बात एक वर्ड में कहूँगा इसका design it's nice, not good, not बहुत अच्छा कि भाई बहुत अच्छा हो, तो ये तो एक तरीके का नाइस डिज़ाइन है, उसमें कोई ज़्यादा खामी निकालना यहाँ पर मुझे सही नहीं लगेगा। लेकिन हाँ फ्रंट ज़रूर है कि हाँ आपको वो थोड़ा सा एग्रेसिवली लग, लगेगा और आपको वो पसंद भी आएगा। अब इंटीरियर की बात करें तो इंटीरियर में जो इसके एसी वेंट्स, अगर मेरे सबसे पहला मैंने गौर किया एसी वेंट्स पे, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि ये थोड़ा सा आपको जो एरिया है वो वेन्यू की याद दिलाएगा, क्योंकि साइड के जो एसी वेंट्स है वो थोड़े से रेक्टेंगुलर शेप के हैं और मिडल पार्ट यहाँ पर चेंज किया गया है। तो यहाँ पर मिडल पार्ट में भी आपको वही रेक्टेंगुलर इफेक्ट मिलता है विद थोड़ा सा एंगल मिला गया है ताकि जो उसका अदर जो डैशबोर्ड है उसी के डिज़ाइन के साथ मैच किया जा सके। और वहीं पे उसी के बीच में आपको एसी के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, सब कुछ वहीं पर है। और उसी के ऊपर वैसे तो वेन्यू में आपके जो एसी वेंट्स के साथ बीच में ही मतलब कि एक फ्लोटिंग टाइप इसमें एट इंच की डिस्प्ले थी, लेकिन यहाँ पर उन्होंने क्या किया है कि इसे फ्लोटिंग प्रॉपर फ्लोटिंग डिस्प्ले दी है, वो भी 10.25 इंच की स्क्रीन दी गई है, जो कि सेगमेंट में कोई नहीं दे रहा। ये सेम स्क्रीन है जो सेल्टोस से कैरी फॉरवर्ड करी गई है, लेकिन हाँ पैनल भी इकट्ठा बनाया गया है जो कि ड्राइवर साइड के डिस्प्ले के साथ है। वहाँ पर भी आपको लगभग साढ़े चार पाँच इंच की डिस्प्ले मिलती है, नॉर्मल है। और वहाँ पर डिजिटल टाइप में आपको स्पीडोमीटर मिलेगा और डिजिटली भी आपको जो है आरपीएम मीटर और टैकोमीटर वगैरह सब मिलेगा वहाँ पे। तो यहाँ पर ये चीज़ें तो मिल रही हैं, क्रूज़ कंट्रोल वगैरह स्टीयरिंग में वही है जैसा आपको सेल्टोस में मिलता है, वहाँ पर भी ये इस तरह के कंट्रोल्स आपको दिए गए हैं, तो इसमें वो फीचर आ रहा है। और नीचे की तरफ अगर हम बात करें मेन कंसोल की तरफ, वहाँ पर आपको वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन दिया गया है और विथ कूलिंग इफेक्ट, जहाँ पे अगर आप अपना फ़ोन रखेंगे तो आपका फ़ोन कभी भी हीट आउट नहीं होगा जब भी उसे आप चार्ज करेंगे। तो यहाँ पर ये चीज़ें मिल रही हैं। और नीचे की तरफ आपको कंट्रोल्स दिखेंगे वेंटिलेटेड सीट के। जी हाँ, इसमें वेंटिलेटेड सीट का ऑप्शन आ रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि इस सेगमेंट में भी कोई प्रोवाइड कर रहा है। वैसे तो Hyundai के पास पहले से टेक्नोलॉजी है, पर उन्होंने वेन्यू में नहीं दी, इसमें यहाँ पर दे दी है वेंटिलेटेड सीट, जो कि काफ़ी अच्छा इफेक्ट है या कहे एक तरीके से फीचर है जो बहुत अच्छा लगने वाला है यहाँ पर। और अगर हम बात करें कि ओवरऑल जो लुक है इसका, वो मुझे इंटीरियर में काफ़ी जो है प्रीमियम फील करा रहा है। हाँ, लुक के मामले में, क्योंकि इस सेगमेंट में ऐसा लुक जो है बहुत ही कम गाड़ियाँ दे पाती हैं, ऊपर ही सेगमेंट में चली जाती हैं, जैसे सेल्टोस दे रही है, ज़रूर है इसकी बड़ी बहन दे रही है, तो यहाँ पर ये भी ऐसा फीचर दे रही है। ऊपर से सनरूफ भी आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ी सी फीचर लिस्ट की बात कर लेते हैं, इंटीरियर में क्या मिल रहा है। मैंने स्क्रीन की बात कर ली, सनरूफ की बात कर ली, ये मिल रहा है। और यहाँ पर इंटीरियर में भी एयर प्योरीफायर मिल रहा है विद इन्फेक्शन क्लीनर नाम का दिया हुआ है उन्होंने कुछ, तो ये भी यहाँ पर मिल रहा है। और बॉस के ही सेवन स्पीड का, सॉरी सेवन स्पीकर का सिस्टम मिल रहा है बॉस का, और जहाँ पर ये एक तरीके से साउंड के मामले में भी एक प्लस पॉइंट है। और यूवीओ फीचर जो मिल रहा है 57 कनेक्टेड फीचर है इसमें, जिसके साथ आप हे किया करके भी आप इससे जो है वॉइस कमांड के फीचर्स भी दे सकते हो। और ऊपर से यहाँ पर जो वायरलेस, जो ऑटोमेटिक और मैनुअल में भी आपको रिमोट का ऑप्शन मिलेगा, इसको स्टार्ट करने के लिए रिमोट जैसे आपको क्रेटा में मिलता है वैसे ही मिलेगा। और मूड लाइटिंग भी है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें तो आपको मिल रही हैं। अब अगर हम बात करें कि सेफ्टी वाइज, तो सेफ्टी वाइज क्या मिल रहा है उसके बारे में देख लेते हैं। इसमें छः एयरबैग का ऑप्शन आ रहा है और ई सी एस जैसे मतलब electric stability control, hill assist का कंट्रोल, वाई का स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसे फीचर्स इसमें तमाम हैं, ब्रेक असिस्ट जैसे फीचर सब हैं। और पार्किंग सेंसर्स की बात करें, वहाँ पर एक एक्स्ट्रा मिल रहा है फ्रंट की तरफ भी मिल रहा है और रियर में भी आपको मिलेगा। तो कैमरे के साथ साथ एक और पैकेज मिल गया फ्रंट सेंसर का, पार्किंग सेंसर का। तो यहाँ पर ये पैकेज है, यहाँ पर जो मोटे मोटे तौर पे आए हुए हैं और नॉर्मल है कि वेन्यू पे बेस्ड है तो जगह भी वैसे ही मिलेगी। इवन बूट साइज़ भी जो है इसका साढ़े तीन सौ लीटर के आसपास रखा जाएगा। तो नॉर्मल है कि यहाँ पर वेन्यू के ऊपर बेस्ड है तो वेन्यू जैसे ही आपको स्पेस मिलेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं देखने को आपको मिलने वाले। तो अब बात कर लेते हैं पावर ट्रेन ऑप्शंस में क्या आ रहा है। ऑलमोस्ट सेम है वेन्यू से, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें अलग है। पहले तो बता दूँ जो जो क्या क्या चीज़ें आ रही है। 1.2 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो कि बेस वेरिएंट और एक ऊपर वाले वेरिएंट में माइट भी आ सकता है, वो जब वेरिएंट लिस्ट निकलेगी तब बताएंगे, जिसमें 83 PS की पावर है। वही 1.0 लीटर का थ्री सिलेंडर का टर्बोचार्ज इंजन जो कि GDI, इसमें GT line का इंजन कहते हैं उसमें, तो वो 120 PS का निकालेगा, जिसमें सेवन DCT और six manual six speed manual transmission का ऑप्शन है। और 1.2 वाले में फाइव स्पीड वाला था। और 1.5 डीजल इसमें भी ऑप्शन आ रहा है जो 100 PS की पावर निकालता है विथ सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक और सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर। जी हाँ, ये आपने सही सुना, डीजल में अब इकलौती कोई गाड़ी है जो प्रॉपर डीजल में ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दे रहे हैं। यानी कि AMT को छोड़ा जाए तो AMT तो चलो एक वो एक है, मतलब कि एक जिसे कह सके एक आर्टिफिशियल ऑटोमेटिक है, लेकिन एक्चुअल में ऑटोमेटिक तो ये प्रोवाइड कर रही है टॉर्क कन्वर्टर के साथ। तो यहाँ पर ये एक स्टेप अप चली जाती है दूसरे राइवल से, जहाँ पर ये जो मैंने फीचर्स गिनवाए हैं अलग से, ये फीचर वाकई में अलग बनाती है सोन Sonet जो है दूसरी भी राइवल से, चाहे नेक्सॉन हो, ब्रीज़ा हो, जो तमाम कॉम्पिटिटर्स भी हैं वो भी ऐसे फीचर्स नहीं प्रोवाइड कर रहे। इनफैक्ट जो अभी रिसेंटली IMT भी आया है वेन्यू में, वो भी यहाँ पे कंटिन्यू हो रहा था। वैसे आ, KIA ने ये कॉन्सेप्ट पहले हमें दिखाया था, बट फिर भी यहाँ पर ऐसी चीज़ें कंटिन्यू होंगी या उनसे ली जाएंगी। तो ओवरऑल जो टेक्नोलॉजी का या कह लें शेयरिंग भी है Hyundai के साथ, वो यहाँ पर पूरा का पूरा इस्तेमाल करा जाएगा। तो इनफैक्ट ओवरऑल जो इसका आ, मैं कह सकूँ एक थीम है या वो एक टिपिकल इंटीरियर में भी जो थीम है इसके की ऑलमोस्ट इंटीरियर तो ऑलमोस्ट ब्लैकड आउट है, दूसरे में थोड़ा सा कलर इफेक्ट चेंज होगा जैसे वो सेल्टोस में करते हैं, तो यहाँ पर भी ऐसे ही करा जाएगा। इनफैक्ट जो इसका जीटी लाइन भी अब आएगा जो कि 1.0 लीटर का, उसमें भी आपको जो एक्स्ट्रा रेड एक्सेंट देखने को मिलते थे सेल्टोस में भी, यहाँ पर भी वैसा ही आपको देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल जो इसका जो फील होगा वो ऐसा बनाया गया है KIA ने कि हाँ, अगर वो सेल्टोस को लोग पसंद करते हैं उसके फीचर्स के कारण, उसके लुक के कारण, तो यहाँ पर अगर उन वो लोग जो सब फोर मीटर एसयूवी में ये चीज़ ढूंढ रहे हों तो वो KIA उनको वो चीज़ें दे सकता है। तो यहाँ पर ये KIA का एक स्टैंडर्ड ऊपर बना देना इन चीज़ों का, तो उस हिसाब से Sonet एक काफ़ी सॉलिड प्रोडक्ट भी बन सकता है। लेकिन आ, एक मेरा छोटा सा ओपिनियन यहाँ पर यही है कि इन फ्यूचर जब भी इसकी प्राइसिंग अनाउंस होगी तो वो प्राइसिंग ऐसी होनी चाहिए कि ना ज़्यादा ये एक्सपेंसिव हो और जो कॉम्पिटिटर भी हो उनको भी ये एक तरह से पूरी तरह compete कर सके। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पर जो फीचर्स दिख रहे हैं मुझे, जिस तरीके का यहाँ पर पैकेज दिख रहा है, शायद ये महिंद्रा ने एक ऑप्शनल वेरिएंट निकाला था अपना डब्ल्यू एट ओ जो X U V three double O का था, वो एक एक्सपेंसिव चला जाता था, वो दूसरी कैटेगरी के अंदर चला जाता था। तो यहाँ पर ये KIA ना करे कि जो ऐसे तमाम ऐसे फैंसी फीचर्स आ रहे हैं इसमें वो एक अलग वाले वेरिएंट में दे और पता चले दूसरे वेरिएंट्स में जो आ रहे हैं वो नॉर्मल फीचर ही हो जाए जो वेन्यू आपको देती है। तो ये थोड़ा सा देखने वाला होगा कि जब इसकी पूरी डिटेल सामने आ जाएंगी तो यहाँ पर जो वर्ल्ड प्रीमियर हुआ है Sonet का, उस हिसाब से अगर मैं कहूँ तो हाँ, ये गाड़ी कैपेबल ज़रूर है दूसरे राइवल को टक्कर देने के लिए। और अभी जो है एक तो ये गाड़ी हो गई, एक टोयोटा ने अभी कुछ दिन पहले अनाउंस करा अर्बन क्रॉस, वो जो विटारा ब्रेजा पे बेस्ड होगी वो एक आने वाली है। और आपकी जो निसान की मैग्नाइट और KIA की, सॉरी फॉर that, KIA की Sonet तो है, लेकिन रेनो की कीगर जो कि माइट बी इस साल के आखिर में आप उसका कुछ होते हुए देख सकते हो, लेकिन मैग्नाइट तो अगले साल के स्टार्टिंग में ही आपको मिलेगी। लेकिन मेरे कहने का मतलब ये है कि इस सेगमेंट में शायद ही कोई मैन्युफैक्चरर बचा होगा जो इस सेगमेंट में अपने आ, जो भी है प्रोडक्ट की मौजूदगी ना दे। तो मेरे हिसाब से ये जो सेगमेंट है ये पूरा का पूरा बहुत आ, एक भीड़ भड़क्के वाला सेगमेंट हो जाएगा। और जहाँ पे KIA ने ये ऐसे फीचर्स दिए हैं तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि हाँ, कहीं ना कहीं ये एक्स्ट्रा स्टैंड आउट कर सकती है जो भी कंपटीशन आ रहे हैं। तो ये मेरा मानना है। और अगर मैं एक्सपेक्टेशन को इसकी प्राइसिंग की तो माइट भी टॉप वेरिएंट की लगभग साढ़े बारह लाख के आसपास हो सकती है या तेरह लाख के अंदर ही रह सकती है, वो मेरी एक्सपेक्टेशन है। बाकी जब आएगा मैं आपके सामने ज़रूर शेयर करूंगा। तो ये थी मेरी वीडियो KIA Sonet पे, आपको कैसी लगी बताना जरूर कमेंट सेक्शन में। अगर अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को और बेल आइकन भी दबाना मत भूलना। Thank you for watching Engines Drive.